हेलो दोस्तों, आज हम लोग how to fit a bearing on shaft या बोलिए how to fit bearing on pulley on in conveyor belt, इस टॉपिक पे आज बात करेंगे। प्लम्बर ब्लॉक क्या है, बेरिंग क्या है, बेरिंग का साइज़ क्या रहता है, स्लीव का साइज़ क्या रहता है और लॉक वाशर और उसके बाद चेकनेट कैसे लगाते हैं, ये सब सभी चीज़ें हम लोग लाइव में देखने वाले हैं। हाँ तो दोस्तों, अभी हम लोग सारे टॉपिक पे डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो पर बने रहिए। और बेरिंग क्यों फेलुअर हो जाता है और उसको कैसे फिटिंग किया जाता है और लो लो ग्रीसिंग रहने पे, मतलब कम ग्रीसिंग करने पे क्या प्रॉब्लम है और ज़्यादा ग्रीसिंग होने से क्या प्रॉब्लम है, ये सब सारी चीज़ें पर हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। उसके बाद में बेरिंग का इम्पोर्टेंट पार्ट क्या क्या होता है, वो bearing inner bearing bore, bearing cage, bearing balls और बेरिंग ग्रीसिंग पॉइंट्स, ये सब सारी चीज़ें पर अभी हम लोग डिस्कस करेंगे और ऑनलाइन आपको मैं बेरिंग फिटिंग करके भी दिखाऊंगा इस वीडियो में, तो बने रहिए इस वीडियो में। हाँ तो देखते देखिए सामने में बेरिंग का स्लीव है, उसके बाद में ये प्लम्बर ब्लॉक है और ये आपका कन्वेयर का बेरिंग है, Spherical roller bearing. तो अभी हम लोग देख रहे हैं सामने में स्लीव का एडेप्टर है, पूरा सेट है, ये इसमें स्लीव बेरिंग स्लीव है पूरा सेट। और उसका अभी चेकनट को खोल रहे हैं, उसको खोल के निकाल देंगे चेकनट को। फिर उसके बाद में लॉक वाशर रहता है, उसके बाद उसको भी निकाल के साइड में रख देंगे। और फिर स्लीव को पीछे में, स्लीव का आगे में जो थ्रेड रहता है और पीछे में जो थिकनेस रहता है उसके ऊपर में बेरिंग बैठता है और उसको बाद में चेकनट को टाइट करते हैं। तो अभी हम बारी बारी से हम लोग लाइव भी सीखेंगे कैसे फिटिंग होता है। जो नए लोग दोस्त लोग हैं वो भी देख लेंगे कैसे बेरिंग फिटिंग किया जाता है। ये आपका स्लीव का थ्रेड एरिया है और बेरिंग का अभी स्लीव हम लोग शाफ्ट में, पुल्ली का जो शाफ्ट है उसमें डाल दिए और ये जो कीवे है उसको हम लोग ऊपर रखते हैं।
तो जिसमें हम लोग लॉक वाशर को लॉक करते हैं। अभी बेरिंग को डाल दिए, फिर बेरिंग को घुमा कर देख लेंगे, बेरिंग टेपर तो नहीं बैठा है, और बेरिंग बेरिंग को प्रॉपर बैठा के फिर उसके बाद में एक बार रोटेट कर लेते हैं। ये देखिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये आपका self align Spherical roller bearing है, जो ऑटोमेटिक ही सेल्फ अलाइन हो जाता है और लो फ्रिक्शन रहता है इसमें और लॉन्ग सर्विस रहता है। ये बहुत दिन चलता है, लॉन्ग सर्विस रहता है और इसका हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी रहता है, हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी और बहुत ही कम साउंड रहता है। और जैसे दूसरे बेरिंग में होता है आपका, उसमें फिक्स रहता है आउटर, ये आपका आउटर फिक्स नहीं रहता है, सेल्फ अलाइन मूवमेंट करता है। ये देखिए आपका लॉक वाशर अभी डाल दिए, उसका जो ग्रिप रहता है उसके अंदर में लॉक वाशर का वो उसमें फंसा दिया और जो स्लिप को घूमने नहीं देगा, इसी को लॉक कर देगा, चेकनेट के साथ लॉक हो जाता है। सारे चीज़ें भी अभी देखिए इसके बाद में इसको लॉक वाशर को पूरी तरह से अच्छे से फिक्स कर दिए, बेरिंग के कॉर्नर तक पूरा टच कर दिए और उसके बाद अभी चेकनट को लगाएंगे। ये देखने चेकनट है इसका स्लीव का, इसमें अभी हम लोग ने इसके डाल दिया और इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। इसको टाइट करने के बाद में प्लम्बर ब्लॉक का जो हाउसिंग है उसके ऊपर में, ये देखिए प्लम्बर ब्लॉक का हाउसिंग है, उसके ऊपर में फिक्स कर देंगे। उसके बाद चेकनट को टाइट कर देंगे। पोजीशन जहाँ पे आएगा वहीं पे देखिए फिक्स हो गया। ये लॉक आपका वाशर कर दिया गया है, चेकनट टाइट करके फिर उसको बाद में लॉक वाशर किया है। देखिए bearing lock washer by washer, ये पूरा पोजीशन में बैठ गया। अभी इसके ऊपर में ग्रीस अप्लाई करेंगे, ग्रीस को दोनों तरफ में भर देंगे। ग्रीस भरने के बाद एंड प्लेट उसका लगा करके और बोल्ट को टाइट कर देते हैं। देखिए फीलर गेज है, इसी से बेरिंग का क्लियरेंस निकालते हैं। एक मेरा दूसरा दूसरा वीडियो है जिसमें फीलर गेज का पूरा डिटेल से है। आप इसमें इस वीडियो में भी मैं आप उस फीलर गेज का वीडियो का लिंक डाल दूंगा और इसका सभी ब्लेड का क्या कितना कितना रहता है वो सब चीज़ मैं उस वीडियो में बता दिया हूँ। अभी देखिए उसका टॉप कवर, प्लम्बर ब्लॉक का टॉप कवर लगाकर उसका माउंटिंग बोल्ट को पूरी तरह से अच्छी से तरह से टाइट कर देंगे।
हाँ तो दोस्तों, आज हम लोग ने स्लिप के बारे में, बेरिंग के बारे में और प्लम्बर ब्लॉक के बारे में हम लोग जान गए और लाइव आपके सामने मैं बेरिंग फिटिंग करके दिखा दिया। इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही हमारा वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और देखते रहें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।